हेलो एवरीवन, ये क्वेश्चन सीजीएल का है और ये क्वेश्चन ना जाने कितने बार पूछा जा चुका है पिछले दो साल में, और इस क्वेश्चन को आप इजीली कर ले जाएंगे। बस आपको क्वेश्चन को पढ़ना है अच्छे से और दो लाइन में ही इसको सॉल्व कर लेना है, दो लाइन से ज्यादा नहीं लगाना है। तो चलिए समझते हैं कि आखिर ये क्वेश्चन दो लाइन में सॉल्व कैसे होगा। देखिए क्वेश्चन में आपको दिख रहा है एक्स, तो एक्स का वैल्यू सिर्फ निकालना है, उसके बाद इसको डायरेक्ट सॉल्व कर लेना है। देखिए हर एक स्टेप में अगर आप अपना टाइम बचाएंगे, स्टेप को अगर डायरेक्ट कर पा रहे हैं, अपना टाइम बचा रहे हैं, तभी जाके आप इस क्वेश्चन को जल्दी निपटाएंगे। अदरवाइज अगर आप हर एक स्टेप को सॉल्व कर रहे हैं अच्छे से, ठीक है, तो फिर तो भाई टाइम जाएगा ही जाएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को पहले सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या है, if three x minus ten percent of one fifty exceeds x percent of three hundred by fifteen. तो पहले अगर हम इस लाइन का स्टेटमेंट लिखे हैं, पहला लाइन देखिएगा, ये क्या गिवन है, three x minus ten percent, अर्थात अर्थात three x minus ten percent, percent मतलब वन बाई हंड्रेड ऑफ यानी गुना एक सौ पचास, ठीक है, ओके। एक्सीड कर रहा है यानी एक्स्ट्रा है किससे, तो x percent of three hundred, x percent मतलब x by hundred of three hundred equal to fifteen होगा। तो ये स्टेटमेंट पहला लाइन जिसको आपको लिखना था क्वेश्चन पढ़ने के साथ साथ। अगर आप इसको सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं, देखिएगा ये जीरो से जीरो कैंसिल होगा, इसको अगर हम यहां से हटाएंगे तो होगा वन पॉइंट फाइव, ओके, यहां से कट जाएगा, ये हो जाएगा थ्री। इसको सॉल्व कर लेते हैं तो इसका वैल्यू कितना निकलेगा, अरे थ्री एक्स को वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा फोर पॉइंट फाइव, अरे पंद्रह तीन या पैंतालीस होता है ना, एक पॉइंट है तो एक पॉइंट डाल देंगे। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा पंद्रह, तो माइनस का पंद्रह, ठीक है, ओके, माइनस का थ्री एक्स हो जाएगा इक्वल टू पंद्रह हो जाएगा। यहाँ सॉल्व करेंगे तो एक्स का वैल्यू निकालना है, तो यहाँ पे अगर इसका डिफरेंस ले तो होगा one point five, one point five x, okay, और ये उधर जाकर हो जाएगा प्लस इक्वल टू हो जाएगा थर्टी, ठीक है। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना निकलेगा, थर्टी बाई वन पॉइंट फाइव, ये सब स्टेप नहीं लिखना है, ठीक है। तो वैल्यू कितना निकलेगा, ट्वेंटी। ये ट्वेंटी कैसे निकलेगा, इसमें भी डाउट हो सकता है। तो यहाँ से पॉइंट हटेगा तो एक पॉइंट यहाँ जाएगा, इसको काटेंगे तो ट्वेंटी टाइम्स में कटेगा, यानी x का वैल्यू निकल गया कितना, ट्वेंटी, बस हो गया खेल खत्म। अब इसके आगे मेहनत नहीं करना है, मेन काम यही था कि हमको x का वैल्यू निकालना था जो कि निकल चुका है। अब देखिए बोला गया है then by what percent is two x plus five, यानी टू एक्स प्लस फाइव क्या, x का वैल्यू ट्वेंटी निकला है तो दो में हम बीस से गुना करेंगे तो होगा चालीस, चालीस प्लस पांच करेंगे होगा पैंतालीस, यानी पैंतालीस परसेंट, यानी पैंतालीस बटे सौ किसके, तो दो सौ बीस के। इसका वैल्यू कितना निकलेगा, अरे भाई इसका वैल्यू कितना निकलेगा, इसका वैल्यू कितना निकलेगा, कैसे कटेगा, यहाँ देखो दो पचे दस, ठीक है, और ग्यारह दूना बाईस, इसको काटेंगे तो नौ पचे पैंतालीस, निन्यानवे होगा, यानी इसका जो वैल्यू है ये नाइन्टी नाइन होगा। इसका जो वैल्यू है हमको नाइन्टी नाइन मिल गया।
ठीक है। अब इसका वैल्यू क्या मिलेगा, x प्लस टेन यानी कि ट्वेंटी प्लस टेन होगा thirty, thirty, thirty percent of two fifty यानी थर्टी परसेंट ऑफ यानी इसको हंड्रेड गुने में दो सौ पचास काटेंगे काटेंगे, ये कितना हो जाएगा पच्चीस या पचहत्तर, ठीक है। अब बोला जा रहा है कि 99 जो है कितना परसेंट एक्स्ट्रा है 75 से, इस दोनों का डिफरेंस कितना होगा, अरे डिफरेंस कितना होगा तो 9 में से 5 जाएगा तो होगा 4, 4 और 7 में से 9 में से 7 जाएगा तो होगा 2, 24 हो गया ना। अब 75 को नीचे लिखेंगे क्योंकि इसी से कंपेयर करना था ना, इंटू हंड्रेड परसेंटेज निकालना है तो 100 से मल्टीप्लाई करना होगा। देखिए पच्चीस या पचहत्तर और पच्चीस चौके सौ, आठ तिरका चौबीस, टेबल याद है ना, तो दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे रिजल्ट आएगा 32%, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। तो इस तरह का क्वेश्चन देखने में लेंदी होता है लेकिन ये काफी सिंपल था, बस कुछ बात आपको मालूम होना चाहिए। एक्सीड मतलब क्या होगा, इक्वेशन कैसे सेट करेंगे, अगर ये इक्वेशन सेट हो गया अच्छे से तो फिर इस क्वेश्चन में कोई डाउट नहीं होगा। अच्छा, उसके बाद क्या है कि पूछा गया है कि what percentage this more than this, तो आपको मालूम होना चाहिए कि आखिर हम डिनोमिनेटर में किसको रखेंगे, ठीक है। अगर इस स्टेप में गलती कर दिए फिर आपका टाइम बर्बाद हो जाएगा। तो इस तरह क्वेश्चन जब आप प्रैक्टिस करेंगे और इस क्वेश्चन को आप लोग प्लीज नोट डाउन करके रखिएगा क्योंकि इस तरह क्वेश्चन आने का चांस बहुत मैक्सिमम रहता है, ठीक है। ये हर बार आता है और आएगा ही आएगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ तक में आपका क्वेश्चन हो गया सॉल्व। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.